नमस्कार दोस्तों, मैं हूं धीरज और स्वागत करता हूं आपका स्टडी डॉट कॉम के इस ट्यूटोरियल में। आज की इस क्लास में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं जयप्रकाश नारायण जी के द्वारा लिखा हुआ, और लिखा हुआ नहीं है चूंकि उन्होंने एक भाषण दिया था सम्पूर्ण क्रांति पटना में, ओके, 5 जून 1974 को उन्होंने ये भाषण दिया था। तो उसी भाषण का एक अंश है जो लिखित रूप में हमारे पास संकलित है इस पुस्तक में, और उसी को आज हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पटना के गांधी मैदान में दिया गया जयप्रकाश नारायण का ये भाषण। मैं आप लोगों से अनुरोध करूंगा कि आप लोग इस चैप्टर को पहले पढ़ें, उसके बाद इस वीडियो को देखें। हमेशा की तरह हम लोग सबसे पहले लेखक से अवगत होते हैं, इनका परिचय करते हैं। जन्म हुआ था इनका 11 अक्टूबर 1902 में और इनके यहाँ निधन जो हो गया था वो हो गया था 8 अक्टूबर उन्नीस सौ उन्यासी में। जन्म इनका हुआ था सीताब दियरा नाम का एक जगह है हमारे ही बिहार में, तो सीताब दियरा में इनका जन्म हुआ था जयप्रकाश नारायण का। माता का नाम था फूलरानी और पिता का नाम था हरसू दयाल, ठीक है। आरंभिक शिक्षा तो इन्होंने घर पे ही ली थी। आगे की शिक्षा के लिए पटना कॉलेजिएट गए। उसके बाद 1922 में शिक्षा प्राप्ति के लिए अमेरिका भी गए थे। माँ की अस्वस्थता के कारण माँ बीमार रहती थी और जिसके कारण ये पीएचडी नहीं कर पाए थे, ठीक है। पीएचडी मतलब डॉक्टर ऑफ फिलोसफी। अगर इनका राजनीतिक कैरियर देखें, राजनीतिक जीवन देखें तो उन्नीस सौ उनतीस में ये कांग्रेस में शामिल हुए थे। 1885 में कांग्रेस का गठन हुआ था, आपको पता ही होगा। उन्नीस सौ उनतीस में ये कांग्रेस में शामिल हुए थे। 1932 में सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान इनको जेल जाना पड़ा था और जेल से जब ये निकल के आए थे तो कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का इन्होंने गठन किया था। सोशलिस्ट वर्ड जो है ये आप लोगों को मिला होगा सोशल साइंस में, ठीक है। इसका मतलब जो है समाजवाद से रिलेटेड है। उन्नीस सौ उनचालीस, उन्नीस सौ तैंतालीस में एक बार फिर से ये जेल गए। उन्नीस सौ बावन में इन्होंने प्रजा सोशलिस्ट पार्टी का गठन किया। इसके अलावा आगे भी घटनाएं इनके सामने दी गई हैं। आपातकाल इमरजेंसी जो लगा था उन्नीस सौ पचहत्तर सतहत्तर के करीब में, तो उस समय भी इनको जेल जाना पड़ा था और जैसा कि आपको मैंने बताया उन्नीस सौ उनासी में इनकी मृत्यु हो गई। इन्हीं के मार्गदर्शन में जनता पार्टी का गठन हुआ, जो कि आज भारतीय जनता पार्टी है, ठीक है।
और अगर इनके कृतियों की बात करें तो रिकंस्ट्रक्शन ऑफ इंडियन पॉलिटी नामक जो है एक रचना इनकी है, बहुत ही प्रसिद्ध रचना है। 1965 में समाज सेवा के लिए इनको मैगसेसे सम्मान मिला था और उन्नीस में भारत रत्न से भी ये सम्मानित हुए थे। तो ये सारी चीज़ें थी लेखक के बारे में। आगे हम लोग बात करते हैं चैप्टर, और हम लोग पढ़ने वाले हैं हमेशा की तरह चैप्टर का समरी। मैं आपसे कहूँगा कि आप फर्स्ट ऑफ ऑल पूरे के पूरे चैप्टर को पढ़ें और समरी को इस तरीके से बनाया गया है कि आप इसको हूबहू अपने एग्जाम में, अपने परीक्षा में लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो देखिए, प्रस्तुत पाठ जो है, मतलब ये जो चैप्टर हम लोग पढ़ रहे हैं सम्पूर्ण क्रांति, इसमें लोकनायक जयप्रकाश नारायण जी द्वारा एक ऐतिहासिक भाषण दिया गया था। एक ऐसा भाषण जो इतिहास के पन्नों में आज भी सुवर्ण अक्षरों में है अंकित। वो भाषण जो उन्होंने दिया था 5 जून 1974 को पटना के गांधी मैदान में दिया था। एकदम लोग भरे हुए थे, पूरा का पूरा गांधी मैदान जो है भरा हुआ था लोगों से। और लोग कहते हैं कि ना कोई उनके बाद, जेपी जी के बाद वैसा ना कोई आज तक वक्ता हुआ और ना ही उतनी संख्या में गांधी मैदान में आज तक जो है श्रोता एकत्रित हुए, ऐसा कहा जाता है, ऐसा माना जाता है। पूरा का पूरा भाषण अगर आपको पढ़ना है तो उसके लिए एक अलग से इसकी पुस्तक ही है, जनमुक्ति पटना से प्रकाशित की गई है, ये एक अलग पुस्तक ही है इसकी। और इस चैप्टर में हम लोग इसका एक छोटा सा भाग पढ़ने वाले हैं इस भाषण का। भाषण को सुनने के लिए लाखों लोग आए थे, लाखों की संख्या में लोग पूरे बिहार से आए थे और उसमें युवाओं की संख्या बहुत ज़्यादा थी, यंग लोगों की संख्या बहुत ज़्यादा थी। जब भाषण की शुरुआत करते हैं नारायण जी, मतलब कि जयप्रकाश नारायण जी जब भाषण की शुरुआत करते हैं तो भाषण में कुछ यादें आती हैं। कुछ यादें रामधारी सिंह दिनकर की होती हैं, कुछ यादें रामवृक्ष बेनीपुरी जी की होती हैं। और इन तमाम चीज़ों में, इन तमाम यादों में उनको ऐसा लगता है कि अगर आज ये लोग होते, आज अगर दिनकर जी होते, आज अगर रामवृक्ष बेनीपुरी जी होते, तो फिर जो है ये क्रांति का वीरा जो स्टूडेंट्स के द्वारा, जो विद्यार्थियों के द्वारा मेरे ऊपर सौंपा गया है, ये जो जिम्मेवारी मेरे ऊपर सौंपी गई है, इस जिम्मेवारी का बोझ कहीं ना कहीं उनके द्वारा जो है हल्का हो गया होता।
अफसोस जताते हैं जयप्रकाश नारायण अपने इस भाषण के द्वारा कि आज दिनकर जी, रामवृक्ष बेनीपुरी जी दोनों में से कोई भी नहीं है। और अगर आपको याद होगा तो ये 1975 का ये वो दशक था, 1975 जब आपातकाल लगा था। अगर उसके पहले की स्थितियों की हम बात करें, थोड़ा सा अगर ऐतिहासिक करियर की तरफ हम बढ़ें तो आपने पढ़ा भी होगा क्लास टेंथ के पॉलिटी में कि उस समय जो है जहाँ तहाँ जो है एकदम भूखमरी सी स्थिति हो गई थी, गरीबी फैली हुई थी, कोई हमारी मदद करने के लिए तैयार नहीं था और सरकार जो थी वो कांग्रेस की थी। वो बस वोट जब आता था, जो इलेक्शन आते थे तो बड़े-बड़े वादे, वो आज भी देखने को मिलता है कि बड़े-बड़े वादे किए जाते हैं जिसको निभाया नहीं जाता है। तो वही कुछ स्थिति थी। और जयप्रकाश नारायण जो था, ये भूखमरी से लोग जो थे, जो स्टूडेंट मुख्य रूप से थे, उन सभी लोगों में एक अलग प्रकार का क्रांति की भावना उभर के आई थी और उन लोगों ने जयप्रकाश नारायण को अपना नेता चुना था। तो वही जयप्रकाश नारायण कहते हैं कि ये जिम्मेवारी मैंने मांग के नहीं लिया, मतलब इन्होंने खुद से जो है कोई काम शुरू नहीं कर दिया कि चलो क्रांति करेंगे। वो कहते हैं कि मुझे ये जिम्मेवारी जो है युवा पीढ़ी के द्वारा सौंपी गई है, युवा पीढ़ी ने मुझको ये जिम्मेवारी दी है। और जेपी जी कहते हैं, जयप्रकाश नारायण कहते हैं कि मैं नेता बना हूँ उस युवा पीढ़ी का, तो मैं बस नाम का नेता नहीं बनूंगा। ऐसा नहीं है कि कठपुतली की तरह जो है मुझको ऐसे ही घुमाया जाए, मैं बस नाम का नेता रहूं और काम जो है कोई और मुझको बताए ऐसे करना है वैसे करना है। इस भाषण में स्पष्ट रूप से उन्होंने कहा है कि मैं बात सबकी सुनूंगा, लेकिन अंतिम फैसला जो होगा वो मेरा होगा। मतलब मैं सुनूंगा सबकी, लेकिन जो अंतिम डिसीजन होगा वो मेरा होगा। ऐसा नहीं है कि आप लोग बताते जाओ कि ऐसे कीजिए और तब मैं उसके अनुसार करूंगा, ऐसी बात नहीं होगी। इस भाषण के दौरान लेखक ने अपने परिवार की गरीब स्थिति के बारे में भी जिक्र किया है कि किस तरीके से वो अमेरिका गए। परिवार की स्थिति इतनी अच्छी नहीं थी कि वो बाहर जाके पढ़ें, लेकिन फिर भी अमेरिका में वे गए और वहाँ पे अपने बलबूते पे उन्होंने पढ़ाई की। चूँकि समरी है तो मैंने इसको शॉर्ट रूप में लिखा है, अगर आप इसको पढ़ें पूरे के पूरे चैप्टर को तो आपको पता चलेगा कि किस तरीके से जेपी जी ने वहाँ पर जो है पढ़ाई की थी, कौन-कौन से काम किए थे और बहुत ही विकट परिस्थितियों में उन्होंने अपनी पढ़ाई पूरी की थी। और वहाँ पढ़ाई पूरी करने के बाद वो जो है जब यहाँ आए तो यहाँ आ कर के, चूँकि उस समय तो देश में एक ही पार्टी थी, कांग्रेस पार्टी, और वो जो है आए और एक ही बड़ी पार्टी थी जिसमें वो जो है कांग्रेस में शामिल हो गए।
इसके बाद शामिल होने के बाद ये होता है कि लोगों के साथ विचार नहीं मिलते हैं। जयप्रकाश नारायण ने अपने भाषण में जिक्र भी किया है कि बहुत बार ऐसा हुआ है जब जवाहरलाल नेहरू जी थे, बापू जी थे, तो उन सब के साथ जो है मेरा अनबन हो गया, उनके विचार मेरे विचार, बहुत बार ऐसे स्थिति आए, ऐसे स्थिति बने जब उनके विचार जो है मुझसे नहीं मिले। जयप्रकाश नारायण कहते हैं कि बहुत से लोग जब मुझसे मिलने आते थे, बहुत सारे नेता जब मुझसे मिलने आते थे, तो सब जो है मुझे लोकतंत्र की शिक्षा देते थे, ऐसा होना चाहिए, इस तरीके से होना चाहिए। और मैंने देखा कि जब लोग जो है अपने हक के लिए जुलूस निकालते हैं तो यही लोग फिर उन लोगों को रोकने के लिए जाते हैं। अब मुझको समझ नहीं आता है कि ये लोकतंत्र की बात करने वाले लोग हैं कि लोकतंत्र में तो लोगों का शासन होता है और यहाँ पे ये लोग जो लोकतंत्र की शिक्षाएं देते हैं, ये लोग जो है दूसरी तरफ लोकतंत्र को अपने पैरों से कुचल रहे हैं। लोकतंत्र में अपना अधिकार जो है पूर्णतः जाहिर करने का अधिकार हम लोगों के पास होता है और ऐसी स्थिति में आप लोग जो है उस चीज़ को दबा दे रहे हैं, उसको ख़त्म कर रहे हैं, ये चीज़ समझ में नहीं आती। इस तरीके से जयप्रकाश नारायण की अगर आप विचारधारा को देखें तो इनकी विचारधारा पूर्णतः अलग थी। लेखक के कुछ मित्र जो थे उनका ये मानना था कि इनका और इंदिरा जी का मेल मिलाप हो जाए। लेखक इस चीज़ की भी चर्चा करते हैं अपने भाषण में कि लेखक के कुछ मित्र थे जो चाहते थे कि जयप्रकाश नारायण का और इंदिरा जी का मेल मिलाप हो जाए, ठीक है। लेकिन परेशानी ये थी, लेखक कहते हैं कि उनसे जो है इंदिरा जी से मेरा कोई व्यक्तिगत झगड़ा नहीं था, उनसे झगड़ा तो बस मेरा गलत नीतियों से था। उनकी जो नीतियां थी वो जो है कुछ ठीक ठाक नहीं थी और उन नीतियों का मैं बार बार खंडन करता था। लेखक कहते हैं कि मैंने कई बार बापू के भी नीतियों का खंडन किया, मैंने नेहरू जी के भी नीतियों का खंडन किया और ख़ास तौर पे लेखक ने लिखा है कि ख़ास तौर पे नेहरू जी की जो विदेश नीति थी, जो फॉरेन पॉलिसी थी, उन तमाम नीतियों का मैंने खंडन किया, चाहे वो चीन से उनकी नीति रही हो या अन्य देशों के प्रति उनकी नीति रही हो, जिसका मैंने खंडन किया और आगे चल के वो सारी की सारी चीज़ें वो सच साबित हुई। उन्होंने मेरी बात नहीं मानी और आगे चल के वो सारी की सारी चीज़ें सच साबित हुई। अगर आपने इतिहास पढ़ा होगा तो आप इन चीज़ों को भली भांति जानते होंगे कि राजनीतिक कैरियर में कितना, अगर विशेष रूप से हम अगर हम फॉरेन की बात करें तो कितनी गड़बड़ी हुई है उस रीजन में, वो आप सब लोग जो है इस बात को समझ रहे होंगे।
और इस तरीके से कहते हैं जयप्रकाश नारायण कि मैंने इन सब चीज़ों में जो है बुराइयां की, इन नीतियों की आलोचना की, तो ये जो थे, जो बापू थे, जो नेहरू जी थे, इन लोगों ने मेरी बातों का कभी बुरा नहीं माना। एक दो बार ऐसा हुआ था जब नेहरू जी जो है जयप्रकाश नारायण जी से खिसला गए थे, गुस्सा हो गए थे, ऐसा एक दो बार हुआ था। लेखक कहते हैं कि देखिए, राजनीति में गड़बड़ी तब हो जाती है, राजनीति गंदा तब हो जाता है जब इसमें भ्रष्टाचार बढ़ जाता है। और भ्रष्टाचार बढ़ने का क्या रीज़न होता है? भ्रष्टाचार बढ़ने का रीज़न होता है चुनावों का खर्चा। चुनाव से पहले तो लोग जो है चुनाव में एकदम अंधाधुंध खर्चा कर देते हैं। आज भी आप लोग देखते होंगे कि चुनाव जब आते हैं तो नेताओं के द्वारा खूब खर्चा किया जाता है। और ना उन पैसों का कोई हिसाब होता है, कहाँ से पैसे आए हैं, कहाँ खर्चा किए गए हैं, ना तो उनका कोई हिसाब होता है। और उन चुनाव के खर्चा होने के बाद जो है वो सारी की सारी चीज़ें, उन सभी चीज़ों की भरपाई जो है वो जनता को करनी पड़ती है। जयप्रकाश नारायण कहते हैं कि आज जनता को लोकतंत्र तो है हमारे देश में, लोकतंत्र का मतलब ही होता है कि जो शासन जनता का हो, जनता के लिए हो और जनता के द्वारा हो। तो हमारे देश में लोकतंत्र तो है, लेकिन आज जनता को बस इतना ही अधिकार है कि वो चुनाव करे, वो वोट करे, और वोट करने के बाद, वोट करने के बाद जनता का अपने प्रतिनिधियों पे कोई अंकुश नहीं रह जाता है। मतलब बस आपने वोट कर दिया, इतना ही हो गया, बात खत्म, आपका अधिकार खत्म। मतलब आज जनता का अधिकार केवल वोट करने भर ही रह गया है। लेखक कहते हैं कि अगर दूसरे देशों की आप बात करो, जो अन्य देश हैं, तो अन्य देशों में जो है वहाँ पे प्रेस हैं, जो पत्रिकाएं हैं, वो इन चीज़ों पे प्रतिबंध लगाती हैं। इसके लिए इंग्लिश में एक चैप्टर भी आपने ट्वेल्व में पढ़ा होगा, how free is the press, ठीक है। ये चैप्टर जो है प्रेस से संबंधित ही है कि किस तरीके से दूसरे देशों में प्रेस और पत्रिकाएं जो हैं नेताओं पे अंकुश लगाती हैं, सरकार पे अंकुश लगाती है, लेकिन हमारे देश में ऐसी व्यवस्था नहीं है। हमारे देश में इसका बहुत अभाव है। हमारे देश में प्रेस और पत्रिकाएं जो है ये शासन पे उतना अंकुश नहीं लगा सकती। तो ऐसी तमाम बातें जिनकी चर्चा जो है जयप्रकाश नारायण ने अपने इस भाषण में कही है, और एक नारा जहां से एक सम्पूर्ण क्रांति का नारा उन्होंने दिया, और यहाँ से जो है एक बहुत बड़ी क्रांति उभर के सामने आई, और उसके बाद सरकार जो है गिर गई थी कांग्रेस की, आप सभी लोगों को पता है, और वहीं से जनता पार्टी का उदय हुआ था, भारतीय जनता पार्टी का। तो सच में ये भाषण जो है बड़ा ही मंत्रमुग्ध करने वाला था। और ये है आपके चैप्टर का explanation. Thank you so much for watching this video.
और मैं आपको बता दूं कि टेंथ के लिए हमारा एक चैनल है BSEB exams, इसको आप अपने छोटे भाइयों के साथ Share कीजिए। इस पर मैं टेंथ का वीडियो बनाता हूं। बाकी टेलीग्राम चैनल का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप जाके हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़िए। Thank you so much.